Very good morning students. I am your Hindi teacher and today I am going to teach chapter number one of class seventh. ये पाठ हम पहले प्रारंभ कर चुके हैं और इसी पाठ को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको भाषा लिपि और व्याकरण में मैं आज आपको बताऊंगी भारत और उसकी भाषाएं। तो हमें पेज नंबर सिक्स ओपन करना है और हमें इसमें पढ़ा पढ़ना है भारत की भाषाओं के बारे में। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि भारत में अनेक प्रकार के, अनेक जाति और धर्म के लोग रहते हैं। यहाँ पर अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे महाराष्ट्र में मराठी, बंगाल में बंगाली, असम में असमी, केरल में मलयालम, तमिलनाडु में तमिल, गुजरात में गुजराती। इसी प्रकार से हम जो भारतीय संविधान है इसमें 22 भाषाओं को स्थान दिया गया है, जो है असमी, बंगाली, मलयालम, सिंधी, उर्दू, बोडो, कन्नड़, मणिपुरी, तमिल, उड़िया, गुजराती, नेपाली, कश्मीरी, तेलुगु, पंजाबी, कोंकणी, डोगरी, संथाली, मराठी, संस्कृत, मैथिली और हिंदी। तो अगर इस प्रकार से हम बात करें तो संविधान में कुल 22 भाषाओं को स्थान दिया गया है। अब हम आगे बात करेंगे मातृभाषा मतलब मदर टंग के बारे में। मदर टंग का मतलब होता है माँ की भाषा, अर्थात बोली जाने वाली भाषा, माँ द्वारा या परिवार द्वारा बोली जाने वाली भाषा। बच्चा जिस परिवार में पलता है और बड़ा होता है उसी परिवार में बोली जाने वाली भाषा को वह सबसे पहले समझता है और बोलना सीखता है, और यही भाषा उसकी मातृभाषा कहलाती है। अब हम बात करेंगे राष्ट्रभाषा की। राष्ट्रभाषा को इंग्लिश में नेशनल लैंग्वेज कहा जाता है। ऐसी भाषा जो देश में अधिकतम लोगों के द्वारा बोली या समझी जाती है उसे देश की राष्ट्रभाषा कहते हैं, जिसे भारत की हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा का स्थान प्राप्त है। अब हम बात करेंगे प्रादेशिक भाषा की। किसी भी प्रदेश में बोली जाने वाली भाषा प्रादेशिक भाषा कहलाती है। कश्मीर में कश्मीरी बोली जाती है, कर्नाटक की प्रादेशिक भाषा कन्नड़ है, केरल की प्रादेशिक भाषा मलयालम है, इसी तरीके से पंजाब की प्रादेशिक भाषा पंजाबी है, उड़ीसा की उड़िया है, तमिलनाडु की तमिल है, हरियाणा की हरियाणवी है, महाराष्ट्र की मराठी है और गुजरात की गुजराती है। अब हम बात करेंगे राजभाषा मतलब ऑफिशियल लैंग्वेज की। राजभाषा का अर्थ होता है सरकारी भाषा, मतलब सभी सरकारी कामकाज जिस भाषा में किए जाते हैं उसे ऑफिशियल लैंग्वेज या राजभाषा कहते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार 14 सितंबर 1950 को उन्नीस सौ उनपचास को हिंदी भाषा को भारत संघ की राजभाषा के रूप में मान्यता प्रदान की गई। इसीलिए प्रतिवर्ष 14 सितंबर को पूरे देश में हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय भाषा मतलब इंटरनेशनल लैंग्वेज की। जो भाषा विश्व के अधिकांश राष्ट्रों के द्वारा बोली जाती है, वह अंतर्राष्ट्रीय भाषा कहलाती है। अंग्रेज़ी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा का स्थान प्राप्त है। अब हम बात करेंगे मानक भाषा मतलब स्टैंडर्ड लैंग्वेज की। समय परिवर्तन के साथ साथ भाषा के लेखन में विविधता आ जाना स्वाभाविक होता है। ऐसे में विद्वानों और शिक्षाविदों के द्वारा भाषा में एक रूपता लाने के लिए भाषा को लिखने के एक रूप निश्चित किया जाता है। यही निश्चित रूप मानक भाषा कहलाता है। बोली। किसी भी प्रांत की सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा का सामान्य रूप बोली कहलाता है। बोली भाषा का स्थानीय या क्षेत्रीय रूप होता है। सरकारी कामकाज में इसका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं होता है। भारत में अवधी, बिहारी, भोजपुरी, मैथिली, गढ़वाली, ब्रजभाषा आदि अनेक बोलियाँ प्रचलित हैं। तो भाषा के क्षेत्रीय रूप को ही बोली कहते हैं। अब हम बात करेंगे लिपि की। जब हम मुख से कुछ भी बोलते हैं तो बोलते समय अनेक ध्वनियाँ निकलती हैं। प्रत्येक ध्वनि के लिए एक चिन्ह निश्चित होता है। ये चिन्ह वर्ण या अक्षर कहलाते हैं और इन्हीं वर्णों या अक्षरों का प्रयोग जब हम लिखने में करते हैं तो उसे लिपि कहते हैं। जैसे कि हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, फ्रेंच भाषा की लिपि रोमन है, उर्दू की लिपि फारसी है, संस्कृत भाषा की लिपि देवनागरी है, जर्मन की लिपि रोमन है, बंगाली की लिपि बांग्ला है, अंग्रेज़ी की रोमन है, पंजाबी की गुरुमुखी है और मराठी की देवनागरी है। अब हम बात करेंगे व्याकरण की। वह शास्त्र जिसके द्वारा हमें किसी भी भाषा को शुद्ध बोलने, लिखने और पढ़ने के नियमों का ज्ञान होता है, वह व्याकरण कहलाती है। हर भाषा का अपना एक व्याकरण होता है। व्याकरण के कुछ भाग होते हैं। व्याकरण को तीन भागों में बांटा गया है, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। वर्ण विचार के अंतर्गत वर्णों के उच्चारण, वर्गीकरण और उनके मेल से शब्द बनाने के नियम का उल्लेख किया जाता है। शब्द विचार के अंतर्गत शब्दों के भेद, उत्पत्ति, रचना आदि का अध्ययन किया जाता है।
वाक्य विचार के अंतर्गत स्वरूप, भेद, विश्लेषण, रचना आदि का अध्ययन किया जाता है। अब हम बात करेंगे साहित्य मतलब लिटरेचर की। प्रत्येक भाषा के ज्ञाता, विद्वानों और शिक्षाविदों के द्वारा जो ज्ञान लिपिबद्ध कर कर सुरक्षित रखा जाता है, वह साहित्य कहलाता है। साहित्य के अध्ययन से मानव जाति का बौद्धिक और मानसिक विकास होता है। इसके अंतर्गत सभी रचनाएँ अनुभव एवं चिंतन पर आधारित होती हैं। साहित्य के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं, गद्य और पद्य साहित्य। गद्य साहित्य छंद, ताल, लय और तुकबंदी से मुक्त तथा विचारपूर्ण एवं वाक्यबद्ध रचना को गद्य कहते हैं। और पद्य साहित्य की अगर हम बात करें तो अपने मन के भाव प्रकट करने के लिए जो भाव काव्य रूप में लिखे जाते हैं, उन्हें हम पद्य कहते हैं। तो इस प्रकार से हमने इस पाठ में यह जाना कि भाषा किसे कहते हैं, लिपि क्या है और व्याकरण किसे कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, आप सभी को यह पाठ समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में अगला पाठ मतलब पाठ दो पढ़ेंगे। तो धन्यवाद, आपका दिन शुभ एवं मंगलमय हो।